श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दर्शकों, 16 नवंबर साथ ही दिन बुधवार पड़ रहा है। इस दिन दर्शकों एक छोटा सा कार्य आप सभी को करना है। किस प्रकार से करना है, नवमी तिथि पड़ रही है तो आप सभी को इस उपाय को करना है। दोस्तों, बुधवार का जो दिन होता है, इस दिन विघ्नहर्ता श्री गणेश जी की पूजा की जाती है। तो दोस्तों, आप सभी को इस कार्य को ज़रूर करना है और आप लोगों को मात्र एक चीज़ अपने घर की, उसे इस जगह गाड़ देना है, किस्मत आपकी पलट जाएगी। जीवन के तमाम बाधाओं से आपको छुटकारा मिले प्राप्त होगा, आर्थिक बाधाएं आपकी दूर होंगी। तो दर्शकों, किस तरह से किस प्रकार से इस छोटे से उपाय को करना है वह पूरी संपूर्ण जानकारी इस चैनल के माध्यम से बताएंगे। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही वीडियो को लाइक कीजिएगा और हर बार की तरह कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखिएगा। तो दोस्तों, ये जो उपाय है बहुत ही कारगर उपाय है। दोस्तों, कहा जाता है कि जो बुधवार का दिन होता है, बुधवार का दिन अगर कोई व्यक्ति इस दिन कुछ छोटे छोटे उपाय कर ले और भगवान श्री गणेश यानी कि विघ्नहर्ता को प्रसन्न कर ले तो उस व्यक्ति की तमाम कष्टों से उसे छुटकारा मिलता है और उस व्यक्ति का बुद्ध मजबूत होता है, जिससे कि उसका हर अटका कार्य बनता है, हर बिगड़ा कार्य बनता है, हर समस्या से छुटकारा मिलता है। इसी के साथ दोस्तों, आज हम आपको एक छोटा सा उपाय बताने जा रहे हैं। दोस्तों, इस दिन आप लोगों को मात्र किसी भी बुधवार के दिन आप लोगों को सुबह स्नान करने से पूर्व आप लोगों को अपने घर के पूजा स्थल पर जहां पर माता लक्ष्मी के साथ ही भगवान श्री गणेश जी की प्रतिमा हो, वहां पर दीपक जलाना चाहिए। इससे व्यक्ति की जो आर्थिक समस्या होती है, धन संबंधी जो समस्या होती है, वह खत्म होती है। और माता लक्ष्मी के साथ साथ ही भगवान श्री गणेश जी दोनों के सामने दीपक जलाना है, क्योंकि भगवान श्री गणेश जी को माता लक्ष्मी का मानस पुत्र कहा जाता है। इसी के साथ दोस्तों, फिर उसके बाद में आप लोगों को अपने घर में से आप लोगों को 8 हरे मूंग के दाने लेने हैं, उनको पूरे घर में घुमाना है और फिर आप लोगों को उन्हें अपने सिर से और पाँव तक 3 बार हुआरना है। भगवान श्री गणेश जी का नाम लेना है और 3 बार हुआरना है, या फिर आपको कोई गणेश जी का मंत्र आता हो तो उस मंत्र का जप करना है और हुआर लेना है। उसके बाद में आप लोगों को उन 8 हरी मूंग के दानों को आपके घर के आसपास किसी भी ऐसी दिशा में गाड़ कर आना है जहां पर किसी भी पीपल का वृक्ष हो या फिर बेल का वृक्ष हो या फिर किसी भी प्रकार का केले का वृक्ष हो, उसके नीचे आपको उन्हें गाड़ कर आना है। दोस्तों, इस कार्य को जरूर कीजिएगा, आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा। साथ ही वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ।